Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और ये रेसिपी बनाने के लिए, यानी कि besan ke laddu बनाने के लिए, सबसे पहले हम एक पैन में देसी घी ऐड करेंगे और इस देसी घी को लो फ्लेम पे गर्म करके इसके अंदर हम बेसन डालकर उसे लो फ्लेम पर लाल कर लेंगे। बाकी जगह आपने besan ke laddu बहुत खाए होंगे, लेकिन हमें उस कलर का नहीं करना है इस बेसन को लाल, हमें बिल्कुल प्रॉपरली लाल करना है, इसका कच्चापन पूरी तरह से ख़त्म करना है। जब हमारे बेसन का रंग कुछ इस तरह का दिखने लगे तब तक हम इसे लो फ्लेम पे लाल करेंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। आपने कई जगह besan ke laddu खाए होंगे, लेकिन इतने स्वादिष्ट और इतने लाजवाब लड्डू आपने कभी कहीं नहीं खाए होंगे, आपको मैं इस चीज़ की गारंटी दे सकती हूँ। अब हमारा जब बेसन कुछ इस तरह का लाल हो जाएगा, फिर हम उसके अंदर ऐड करेंगे पूरा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। फिर हम दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद आप इसके अंदर कोई भी Dry fruit ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसके अंदर ऐड की थी किशमिश, आप चाहें तो काजू बादाम भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप इसे हल्के हाथ से इस तरह से लड्डू की शेप प्रोवाइड कर दें और अगर ना हो तो इसके अंदर देसी घी थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं आप। और हमारे besan ke laddu बनकर तैयार है और बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। आप लोगों ने कई जगह पे besan ke laddu ट्राई किए होंगे, लेकिन ऐसे कभी नहीं खाए होंगे। इस चीज़ की मैं आपको अश्योरेंस देती हूँ। Thank you so much for watching.